आज मैं आपको Samsung Z26 का Input-Export Process दिखाएंगे तो सबसे पहले मैं चला जाता हूँ Setting पर आने की बाद नीचे देखिए About Device लिखा है इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यह देखिए मेरा Mobile का Model Samsung Z26 Input-Export कैसे करेंगे चले देखते हैं तो सबसे पहले Contract पर चले आएंगे यह पर आने के बाद उपर देखिए More लिखा है इस पर क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद आप देखिए तीन अफ्षन यहाँ पर आया है पहला है डिलाइट दुसरा इशेयर और तिसरा सेटिंग तो सेटिंग पर क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद उपर देखिए लिखा है Import-Export Contracts तो यहाँ पर क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद आप कौन से पे क्लिक करेगे यहाँ पे इंपोर्ट दुसरे पे एक्सपोर्ट तो मैं मेरी ओल्ड मुबाइल चे निया मुबाइल पे कौन्टेक नमबार लेने बलाओ तो इसमें एक्सपोर्ट का अप्षान आता है अप्षान आपको क्लिक करना होगा एक्सपोर्ट पे क्लिक करना के बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट नाउगा आपको इंपर जाके नमबार चाहते हैं डिवाइस्टोरीज, SD Card, SIM 1, SIM 2 तो मैं डिवाइस्टोरीज पे क्लिक करूँगा यानि फून मेमोरी पे क्लिक कर दिया तो अभी मैं आपको मेमोरी काट पे जाके देखाऊंगा तो बेक कर दिया मैंने फिर से बेक कर दिया अबी मैं आपको अभी मैं आपको memory card पर चले जाके दिखाता हूँ यहाँ पर आ गया मेरे memory card पर यानि device stories पर क्लिक करने की बाद नीचे दिखे लिखा हुआ है contract इस पर क्लिप करेंगे अभी दिखे सारा का सारा number चलाया है अभी यह number आप दूसरी mobile पर यानि नया mobile पर ले जा सकते हैं ले जाने की बाद अब memory पर ले जाएंगे ले जाने की बाद यहाँ शेप करना है आपको शेप करने की बाद सारी number आपको मिल जाएगा तो इस तरह से आप अपनी contract number दूसरी mobile पर एक्सपोर्ट कर सकते हैं धन्देबाद